नमस्कार दोस्तों, RPSC exams YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, अपन पढ़ेंगे अभी जो अधिगम के सिद्धांत हैं उनके बारे में। तो अधिगम के सिद्धांत में आज अपन बात करेंगे क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत और गेस्टाल्टवाद सिद्धांत के बारे में। ये जो वीडियो है इसमें दोनों सिद्धांतों के बारे में शॉर्ट में बताया जाएगा। साथ ही जो वीडियो के अंत में जितने भी एग्जाम्स में प्रश्न आए हैं उनमें से जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनको सम्मिलित किया गया है इस टॉपिक से। तो ये सेकंड ग्रेड के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है वीडियो, तो शुरू से लेके अंत तक देखिएगा और क्वेश्चंस ज़रूर कीजिएगा अटेम्प्ट, ताकि आपको पता चले कि कितना आप समझ पाएँ। तो शुरू करते हैं क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत। मोटी मोटी चीज़ें देखेंगे जो एग्जाम से पूछी जाती हैं, ज़्यादा पढ़ने की इसमें ज़रूरत नहीं है। क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत जो है उसको देने वाले जो मनोवैज्ञानिक थे वो थे बी एफ स्किनर, जो अमेरिका के थे। इस सिद्धांत को आर एस थ्योरी यानी कि रेस्पॉन्स स्टिमुलस थ्योरी भी कहते हैं। इस सिद्धांत का नाम अनुक्रिया उद्दीपन सिद्धांत भी है, सक्रिय अनुबंधन सिद्धांत भी इसको बोलते हैं और कार्यात्मक प्रतिबद्धता सिद्धांत भी इसको कहते हैं। इसके साथ ही इसका नाम एक और है साधनात्मक अनुबंधन सिद्धांत और संभावित पुनर्बलन का सिद्धांत। तो इतने नामों से दोस्तों इसको जाना जाता है। काफ़ी बार नाम दे के पूछ लेते हैं कि ये कौन सा सिद्धांत है, तो आप इनको ध्यान में रखिएगा। इसके साथ ही इस सिद्धांत की मुख्य विशेषता है कि इसमें पहले अनुक्रिया की जाती है और उसके बाद में उद्दीपन दिया जाता है, यानी कि पहले अनुक्रिया पे इसमें बल दिया जाता है, उद्दीपन बाद में आता है। इस सिद्धांत की तीन प्रमुख बातें जो बार बार पूछी जाती हैं और वो ये है कि अधिगम के लिए अनुक्रिया पर विशेष बल इसमें दिया जाता है, उद्दीपन को इसमें आवश्यक नहीं माना गया है। तीसरी चीज़, प्रयोग किया गया था इसमें चूहे और कबूतर पर, और चूहा कैसा था, सफ़ेद रंग का था। ये देखिए दोस्तों, इस प्रकार से एक स्किनर बॉक्स था, उसमें एक चूहा लिया गया और जिसमें धड़नुमा लीवर था। जैसे ही ये उछल कूद करता चूहा, यानी कि अनुक्रिया करता, तो ये जो था इसके लीवर पे इसका पाँव पड़ता और ये खुल जाता दरवाज़ा और ये आके भोजन कर लेता। यानी कि अनुक्रिया करने पर इस सिद्धांत में बल दिया गया है। यानी कि जहाँ भी अनुक्रिया की पहले बात की जाएगी तो समझ लीजिएगा कि वो स्किनर का क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत ही है और इसीलिए इसको अनुक्रिया उद्दीपन सिद्धांत भी कहते हैं। इसीलिए इसको अनुक्रिया उद्दीपन सिद्धांत भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें अनुक्रिया पहले होती है, बाद में उद्दीपन यानी भोजन मिलता है। ठीक है दोस्तों, इसके साथ ही एक बात स्किनर ने और कही थी जो महत्वपूर्ण है, और वो ये है कि हमें क्रिया करते रहना चाहिए और क्रिया के तुरंत बाद बालक को पुनर्बलन देना चाहिए, क्योंकि पुनर्बलन मिलने से क्रिया करने की गति में तीव्रता आती है। ये बात स्किनर ने कही। इसके साथ ही अभिकर्मित अनुदेशन अनुदेशन जो है उसका प्रयोग भी क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत के द्वारा ही शिक्षा में हो पाया। और अभिकर्मित अनुदेशन क्या है दोस्तों? इसमें बालक स्वयं करके सीखता है, यानी कि इसमें बालक स्वयं क्रिया करके सीखता है, क्योंकि यह सिद्धांत क्रिया करने पर ही बल देता है। पहले क्रिया करनी होती है, उसके बाद ही उद्दीपन मिलता है। तो जो अभिकर्मित अनुदेशन उसका उसमें होता क्या है, बच्चा खुद करके सीखता है। और अभिकर्मित अनुदेशन को शिक्षा के क्षेत्र में किसने दिया? क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत ने दिया। इसके साथ ही अभिकर्मित अनुदेशन के काफ़ी प्रकार हैं, लेकिन एक दो प्रकार के बारे में अपन जानेंगे जब इसके बारे में अपन महत्वपूर्ण क्वेश्चन पढ़ेंगे, जो कि इसी वीडियो सीरीज की लास्ट में दिए गए हैं, जो काफ़ी महत्वपूर्ण और हर बार एग्जाम में आते हैं। इसके साथ जो महत्वपूर्ण एक पॉइंट और है क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत का, वो ये है कि यह प्रभाव के नियम पर आधारित है। जो थार्नडाइक था उसका जो सिद्धांत था क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत, सॉरी उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत, उसमें उन्होंने तीन मुख्य नियम दिए थे और तीन मुख्य नियमों में एक नियम था उनका जिसको अपन बोलते हैं प्रभाव का नियम। तत्परता का नियम था एक, दूसरा प्रभाव का अभ्यास का नियम था, तीसरा प्रभाव का नियम था। तो प्रभाव के नियम पर जो है ये आधारित है क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत। ठीक है दोस्तों, इसके बाद अपन करेंगे इसके साथ ही जो अगला अपना सिद्धांत था आज का वो ये है गेस्टाल्टवाद सिद्धांत। दोस्तों वीडियो में कहीं भी कुछ भी समझ में ना आए तो वीडियो को रिवाइंड करके देख लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि इसमें अपन शॉर्ट में कर रहे हैं और जल्दी जल्दी इन सिद्धांतों का आराम से कंप्लीट कर लेंगे और इनसे प्रश्न भी सौ परसेंट आएंगे। पांचवा सिद्धांत है दोस्तों अपना गेस्टाल्टवाद सिद्धांत। गेस्टाल्टवाद सिद्धांत 1920 में दिया गया था। इसे समग्राकृतिक समग्रता या सूझ का सिद्धांत या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत भी कहते हैं। जो गेस्टाल्ट है वो जर्मन भाषा का शब्द है जिसका अर्थ है संपूर्ण आकार या समग्राकृतिक, यानी कि संपूर्ण आकार वाला या फिर समग्र आकृति वाला। गेस्टाल्ट शब्द का अर्थ जो कि जर्मन भाषा का शब्द है। दोस्तों यह सिद्धांत अभी रीट परीक्षा 2018 जो हुई, 11 फरवरी को जो रीट हुई है 2018 में, उसमें यह सिद्धांत पूछा गया था कि इनसाइट थ्योरी किसने दी, तो गेस्टाल्टवादियों ने दी, बिल्कुल सही बात है, कोहलर ने दी। और इसके गेस्टाल्ट संप्रदाय में तीन व्यक्तियों को शामिल किया जाता है, मैक्स वर्दिमर, कोहलर और कोफ्का। मैक्स वर्दिमर जो थे वो इस सिद्धांत के प्रवर्तक थे, प्रयोगकर्ता थे कोहलर और कोफ्का ने कोहलर का सहयोग इसमें दिया। तो ये तीन ही प्रमुख हैं, मैक्स वर्दिमर, कोहलर, कोफ्का एक साथ ही आते हैं लगभग प्रश्नों में, जिसके बारे में अपन महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज में वीडियो के अंत में बात करेंगे। इस प्रयोग में दोस्तों इन्होंने क्या किया कि एक चिंपांजी लिया जिसका नाम क्या था दोस्तों, सुल्तान नाम था। सुल्तान नामक चिंपांजी को इन्होंने एक पिंजरे में रखा और उन उसके ऊपर इन्होंने प्रयोग किया। दोस्तों प्रयोग में पहले बता देता हूँ आपको कि एक पिंजरे में एक चिंपैंजी को बंद कर दिया जिसका नाम सुल्तान था, और पिंजरे के अंदर कुछ दो तीन बॉक्स रख दिए और लकड़ी हाँ लकड़ी रख दी, बॉक्स रख दिए और एक केले का गुच्छा ऊपर लटका दिया। इन बॉक्सों के बिना प्रयोग से सुल्तान जो है वो इन केलों को नहीं प्राप्त कर सकता था। इसलिए सुल्तान ने क्या दिमाग लगाया कि एक बॉक्स के ऊपर दूसरा बॉक्स रखा और उसके ऊपर चढ़ने की कोशिश की। फिर भी जब हाथ नहीं आए केले, तब उन्होंने क्या किया कि जो सुल्तान ने दिमाग लगाया और लकड़ी को पकड़ के उस बॉक्स के ऊपर चढ़े और केले के गुच्छे को तोड़ लिया और केलों को खा लिया। तो ये जो क्या थी दोस्तों, इसमें इन्होंने अपने दिमाग का प्रयोग किया, चिंतन का प्रयोग किया। यहाँ पर महत्वपूर्ण बात यह है कि समग्राकृतिक सिद्धांत में, गेस्टाल्टवाद सिद्धांत में चिंतन के विकास पे सर्वाधिक बल दिया जाता है। चिंतन जो होता है, चिंतन उसके विकास पे बल दिया जाता है, क्योंकि चिंतन करने पर ही चिंपांजी जो है, सुल्तान नामक चिंपांजी केलों तक पहुंच पाया। ठीक है दोस्तों, तो इसमें तीन महत्वपूर्ण बातें अपन सीख सकते हैं। पहली कौन सी, मानसिक शक्तियों का प्रयोग करना हमें यह सिद्धांत सिखाता है। दूसरा, समस्या समाधान विधि भी इसी पर आधारित है। और तीसरी जो बात है, विश्लेषण विधि का जनन भी इस सिद्धांत से ही होता है। तो दोस्तों ये दोनों सिद्धांत अपन ने कर लिए और इन दोनों सिद्धांतों पर आधारित जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनको अब हम देखेंगे। दोस्तों वीडियो में अगर कहीं भी आपको प्रॉब्लम आई हो तो रिवाइंड करके ज़रूर देख लीजिएगा ताकि सभी डाउट्स क्लियर हो जाएं। और अगर दोनों वीडियो आपने पूरे सही से देखे हैं तो हंड्रेड परसेंट आप इन दोनों में से कोई भी प्रश्न आएगा तो गलत नहीं करने वाले। पहला दोस्तों प्रश्न है अपना, अभ्यास द्वारा सीखने पर सर्वाधिक बल किस सिद्धांत में दिया जाता है? ऑप्शन एक उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत, बी क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत, सी अंतर्दृष्टि सिद्धांत। तो अभ्यास द्वारा सीखने पर सर्वाधिक बल किसमें दिया जाता है? तो अभ्यास के द्वारा दोस्तों सीखने पर सर्वाधिक बल दिया जाता है उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत में। तो उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत इसका सही आंसर होगा, जो कि किसके दिया गया था, किसके द्वारा दिया गया था दोस्तों? ये सिद्धांत दिया गया था थार्नडाइक के द्वारा, जो सबसे पहले अपन ने पढ़ा था।
और क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत जो वो सीखने पर सर्वाधिक बल देता है, वो देता है प्रभाव के नियम पर। और ये अभ्यास के नियम पर पूछा गया तो दोस्तों अभ्यास का जो नियम है उसके ऊपर आधारित है उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत। दूसरा जो प्रश्न है अपना वो है प्रोत्साहन द्वारा सर्वश्रेष्ठ अधिगम पर बल देने वाला सिद्धांत कौन सा है? तो प्रोत्साहन द्वारा सर्वश्रेष्ठ अधिगम पर बल देने वाला सिद्धांत। दोस्तों मैंने अभी आपको जो ये सिद्धांत पढ़ाया है क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत, उसमें स्किनर की एक लाइन है जिसमें उन्होंने बोला है कि पुनर्बलन मिलने से क्रिया करने की गति में तीव्रता आती है। यानी कि प्रोत्साहन जब व्यक्ति को मिलता है, किसी काम को करने के बाद अगर व्यक्ति को प्रोत्साहन दिया जाता है तो वह उस काम को दुगुनी गति से करता है। तो प्रोत्साहन द्वारा सर्वश्रेष्ठ अधिगम पर बल देने वाला सिद्धांत अगर कोई है तो अनुक्रिया उद्दीपन सिद्धांत या क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत कहा जाएगा। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं अभिकर्मित अनुदेशन को शिक्षा के क्षेत्र में किसने प्रयोग किया, किस सिद्धांत में प्रयोग किया गया। तो दोस्तों इसमें ऑप्शन देने की जरूरत नहीं है। इसके अंदर का जो सिद्धांत है क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत, उसने ही अभिकर्मित अनुदेशन को शिक्षा के क्षेत्र में प्रयुक्त किया। अब दे अभिकर्मित अनुदेशन के बारे में दोस्तों अपन पढ़ेंगे आगे भी डिटेल से, लेकिन अभी के लिए इतना ही है जो एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है और कंप्लीट इसके बारे में आता भी नहीं है आपके। लेकिन रेखीय और शाखीय इन दोनों के बारे में आप अध्ययन कर लीजिएगा। रेखीय जो सिद्धांत है वो दिया था स्किनर ने और शाखीय जो अभिकर्मित अनुदेशन है वो दिया था क्राउडर ने। ठीक है दोस्तों, क्राउडर ने दिया था शाखीय अभिकर्मित अनुदेशन। शाखीय अभिकर्मित अनुदेशन में क्या होता है दोस्तों, इसमें निदान व उपचार पर बल दिया जाता है। निदान का मतलब खोजना और उपचार मतलब उसको हल करना, यानी कि समस्याओं को खोज करके हल करने पर बल दिया जाता है शाखीय अभिकर्मित अनुदेशन सिद्धांत में। और क्राउडर इसको याद रखने की ट्रिक जो है वो ये है कि शाखा दोस्तों शाखीय से होगा या शाखा, और शाखा किसके ऊपर होती है, पेड़ पर होती है, और पेड़ पर चढ़ने से लोगों को डर लगता है, तो क्राउडर इससे डर ले लिया, और शाखा, शाखा पर चढ़ने से डर लगता है यानी शाखीय, तो क्राउडर हो गया। चौथा प्रश्न है, इनसाइट थ्योरी सिद्धांत दिया, A Wertheimer, B Kohler, C Koffka, D सभी, तो इसमें सभी आ जाएगा। पांचवा जो प्रश्न है वो ये है, अभ्यास द्वारा व्यक्ति को किसी भी कार्य में निपुण बनाया जा सकता है, यह कथन है। ए गेस्टाल्टवाद, बी संबंध प्रतिक्रिया, सी प्रयास व भूल का सिद्धांत, डी क्रिया प्रसूत सिद्धांत। तो दोस्तों इसमें बोला गया है कि अभ्यास द्वारा व्यक्ति को किसी भी कार्य में निपुण बनाया जा सकता है, यह कथन है। तो दोस्तों पहला जो क्वेश्चन है वो भी इसी से संबंधित था, अपना अभ्यास से संबंधित, और अभ्यास से संबंधित जो भी बात आएगी आप हमेशा याद रखिएगा वो थॉर्नडाइक के सिद्धांत पर आधारित होगी और यह प्रयास और भूल के सिद्धांत से संबंधित है। तो इसका आंसर सी सही होगा।
छठा जो प्रश्न है वो है समग्राकृतिक सिद्धांत बल देता है। समग्राकृतिक सिद्धांत किस चीज़ पे बल देता है दोस्तों? यह बल देता है ए उद्दीपन, बी चिंतन के विकास पर, सी स्वाभाविक क्रिया पर, डी सभी पर। तो दोस्तों समग्राकृतिक सिद्धांत बल देता है, मैंने बताया था समग्राकृतिक सिद्धांत अभी पढ़ाया था उसमें कि इसमें चिंतन पे बल दिया जाता है, चिंतन पर बल दिया, इसीलिए चिंपांजी ने केले प्राप्त कर लिए और उनको खा लिया और अपनी भूख मिटा ली। तो चिंतन के विकास पे इसमें बल दिया जाता है। नौवां जो प्रश्न है उसमें, सॉरी सातवां जो प्रश्न है उसमें क्या देखते हैं, गेस्टाल्टवादियों के अनुसार अंतर्दृष्टि को प्रभावित करती है ए बुद्धि, बी समस्या की रचना, सी प्रत्यक्षीकरण, डी सभी। गेस्टाल्टवादियों के अनुसार अंतर्दृष्टि जो अपनी सूझ है, अपनी जो सूझ है वो जो है वो उसको कौन प्रभावित करता है? अंतर्दृष्टि को, अपनी सूझ को कौन प्रभावित करता है गेस्टाल्टवादियों के अनुसार? ये प्रश्न है। इसमें ए बुद्धि, बुद्धि प्रभावित करती है, बी समस्या की रचना, समस्या की रचना प्रभावित करती है और प्रत्यक्षीकरण प्रभावित करती है, डी सभी प्रभावित करते हैं। इसका आंसर जो है वो क्या होगा वो अपने को इसमें पूछा गया है। तो दोस्तों अंतर्दृष्टि जो होती है उसको बुद्धि सौ परसेंट प्रभावित करेगी, क्योंकि सूझ जो है वो बुद्धि से संबंधित है, बुद्धि ही सूझ बनाती है व्यक्ति की। और समस्या की रचना, समस्या है उसको देखकर ही व्यक्ति में जो है वो बुद्धि या सॉरी सूझ या अंतर्दृष्टि विकसित होती है। और प्रत्यक्षीकरण यानी कि प्रत्यक्ष रूप से देखने पर ही व्यक्ति में किसी चीज़ के प्रति सूझ आती है या अंतर्दृष्टि उसकी विकसित होती है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये सारी चीज़ें ही उसको प्रभावित करती हैं अंतर्दृष्टि को। बुद्धि भी प्रभावित करती है, समस्या की रचना भी और प्रत्यक्षीकरण भी। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में अन्य सिद्धांतों के साथ, और जल्द ही वो वीडियो आपको मिलेगा। मैं आपको सेकंड ग्रेड से संबंधित जो साइकोलॉजी के जितने भी टॉपिक्स हैं उसमें जो महत्वपूर्ण हैं, जो शॉर्ट में करवाए जा सकेंगे, उनको करवाने की पूरी कोशिश करूँगा। वीडियो को शेयर कीजिएगा अगर आप, अगर आपको वीडियो पसंद आया है, और नेक्स्ट वीडियो जल्द ही आपके सामने होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।